नमस्कार साथियो स्वागत है आपका अपने ही यूटूब चैनल बीरू अकैडमी पर डियर एक बड़ी खुसकबरी आ रही है हाई कोट की डबल विंच के माध्यम से एक बड़ा जज्जमेंट दिया गया है रस्टःषटचार पाम सो सि चकवरती को लेकर के जो याचिका है खारिच कर दी गई है और नही प्राथि में किस तरकी सिच्च्च कवरती का जो विग्यापन है जारी करने की बात की गई है पूरी तरीक से बात करेंगे बड़ी खुसकबरी है सिच्छक भरती का वेट करने वाले डियलेट पास अब धर्थियों के लिए लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सबस्क्राइब करके बल आइकन प्रेस कर लिजे एरात की स्क्रीन पर आप देख सकते हैं 68500 सिच्छक भरती मामले में माननी कोट के द्वारा आज पूरी तरीके से मैटर को निस्तारित कर दिया गया है आडर कुछी समय बात अपलोड हो जाएगा और वहाँ पर जो कोट की द्वारा कहा गया है वो एक ही बात कही गई है कि 68500 में जो पद रिक्त रहे गए हैं लबस 27000 पद खाली है 68500 लिखित पर इच्छा हुई थी आप जानते हैं इसमें और इसमें लबस 27000 पद रिक्त रहे गए थे तो उन बचे पदों पर नया विग्यापन जारी करके पुना परिच्छा करा करके 90 दिनों में भरती को कम्पलीट किया जा यह बड़ा अडर दिया गया है मानिक कोट की द्वारा यानि कि यह तैं हो चुका है कि 27000 पदों पर अब नई भरती का जो विग्यापन है वो जारी करना पड़ेगा 90 दिन के अंदर पूरी भरती प्रिक्तिया को कम्पलीट करने का आदिश दिया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं लेकिन यहाँ पर अब डिलेट की तरब से जो नितागण हैं उन्होंने एक बात आउर उठा दी है कि 28,6500 में जो पद रिक्त हैं से 25,000 वो तो ठीक है लेकिन खुद 51,112 पदों का हलप नामा जो योगी अधित तनात सरकार ने सुप्रिम कोट में रायर किया था उसको जोड़ करके लगबग 80-85,000 पदों पर नई प्राथिम किस्तर की सिच्चक भरती निकलवाने का प्रयास किया जाए इसके लिए महाधरने की वो लोग तयारी में जुड़ गए हैं लेकिन मैं आपको बता दू सरकार क्या चाह रही थी जो 68,500 में लबस 27,000 पद यहां पर रिक्त पड़े थे तो सरकार ये सोच वही थी कि जो 69,000 सिच्चक भरती अभी हाली में माननी कोट के लवारा पूरी भरती प्रिक्रिया को रिविजिट करके चेकिंग करके पुरानी मेंट को रस्त करके निरस्त करके नए सिरे से सूची बनाने का आदेश दिया गया तो वहाँ पर जो 68,000 कंडिरेट जो अभी टीचर हैं हलाकी वो हटेंगे जनरल के या किसी भी वर्क के हटेंगे तो जो अचैनित हैं उनको यहाँ पर समायोजित करना चाहती थी सरकार हर 6,500 में जो पद रिक्त थे लेकिन मानी कोट के डबल बिंच के दुआरा एक बड़ा आदेश जायली किया गया है कि किसी भी परकार से इन पदों पर समायोजित नहीं किया जाएगा बलकि नई भरती का जो विग्यापन है वो तत्काल निकाला जाए और तीन माह के अंदर जो पदे पद हैं 27,000 पद जो रिक्त रहे गए हैं 6,500 से उनको तत्काल भरा जाए तो नई पराथे में किस तर की सिच्चक भरती का वेट करने वाले भरतियों के लिए बड़ी खुसकबरी है निश्चित तोर पर सरकार को बैट फुट पर लगातार जटके मिल रहे हैं कोट की द्वारा सरकार को नई सिच्चक भरती अब निकालने पड़ीगी ना अगर वो पद बढ़ाएगी भी तो 27,000 पदों का जो विग्यापन है सरकार को हराहलत भी करना होगा क्योंकि लखनव कंड़ पी डवल बेंच का अलहाबाद हाई कोट तोर आई एक बड़ा डिसीजन अभी हाली में चारी किया गया है जैसे इसका अडर अप्लोड होता है मापको सिरू बुरू करवाएंगे लेकिन ये सत्य है कि मेरिट को घटा करके 68,500 में उन कंड़ियरेटों से सीटों को नहीं भरा जाएगा बलकि इसकी विग्यापन जारी होगा और नई सीरेस इसकी परिच्छाएं होगी सरकार को अदेशित किया है कि 90 दिन के अंदर पूरी भरती परिक्रिया को कम्प्लीट किया जाया अब देखने वाली बाती होगी कि क्या 9,112 पर इसमें आड़ करके सरकार 85,000 पर एक बड़ी भरती करती है या फिर मानी कोट के आदेश के नुपादर में 27,000 पर ही जो विग्यापन है वो जल्द से जल्द जारी करती है ये था बड़ी अब डेट कैसा लगा जरूर कमेंट कीजेगा पहली बारा है सबस्क्राइब कर लीजेगा फिर मिनेगी तब तक के लिए जय हिंद जय भारत